दोस्तों कैसे हैं आप सब, स्वागत है आप सबका फिर से एक न्यू वैकेंसी के साथ। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NPCIL की तरफ से डिप्लोमा वालों के लिए वैकेंसी आई हुई है। यहाँ पर लगभग सभी ब्रांचों के लिए वैकेंसी है। अगर हम बात करें आपकी एलिजिबल ब्रांचों की तो यहाँ पर civil, electrical, mechanical, electronic, instrumentation और केमिकल इंजीनियर्स एलिजिबल रहेंगे। फ्रेशर्स एलिजिबल हैं। आपकी परमानेंट जॉब रहने वाली है और ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और क्या बताया गया है इनके ऑफिशियल नोटिस में, उसमें आगे जाने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब पर सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, ताकि सिविल इंजीनियरिंग से संबंधित किसी भी लेटेस्ट जॉब का अपडेट आपसे मिस ना हो। और आप प्रीमियम टाइप जॉब्स के लिए हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो हम हैं इनके ऑफिशियल नोटिस पर। नोटिस आपका nuclear power corporation of India limited Kakrapar Gujarat site की तरफ से जारी किया गया है। अगर हम बात करें NPCIL की तो ये डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी में आता है और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का एंटरप्राइजेज है। और बात कर लेते हैं आपकी इंपॉर्टेंट डेटों के बारे में, तो फॉर्म ऑनलाइन होने यहाँ पर आपके शुरू हो चुके हैं 6 दिसंबर से और लास्ट डेट यहाँ पर आपकी रखी गई थी पहले 5 जनवरी और अब इसे एक्सटेंड करके 20 जनवरी किया गया है। तो जो भी दोस्त हमारे इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अब बात कर लेते हैं आपके वैकेंसी डिटेल के बारे में। तो सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है सेफ्टी सुपरवाइजर के लिए। टोटल यहाँ पर आपकी 2 पोस्टों पर वैकेंसी है। अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है scientific assistant B civil engineers के लिए। यहाँ पर Diplomaholders को एलिजिबल किया गया है, 2 पोस्टों पर वैकेंसी है। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है स्टाइपेंड डायरी और साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए। यहाँ पर मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, इलेक्ट्रॉनिक और केमिकल इंजीनियर्स को एलिजिबल किया गया है। मैकेनिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर 21 पोस्टों पर भर्ती है, इलेक्ट्रिकल के लिए 13, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए 4, इलेक्ट्रॉनिक के लिए 13 और केमिकल इंजीनियर्स के लिए यहाँ पर 8 पोस्टों पर भर्ती है। और नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है आईटीआई वालों के लिए। आईटीआई में यहाँ पर fitter, electrician, electronic, instrumentation, welder, machinist, turner और एसी मैकेनिक को एलिजिबल किया गया है। सबसे पहली वैकेंसी यहाँ पर रहने वाली है सेफ्टी सुपरवाइजर के लिए। यहाँ पर एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है, अगर आपने डिप्लोमा किया है इंजीनियरिंग में या फिर आपने बीएससी की है और मिनिमम आपके 50% मार्क हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। आपके पास एक साल का डिप्लोमा या सर्टिफिकेट होना चाहिए इंडस्ट्रियल सेफ्टी का।
और आगे आपको बताया है अगर आपने टेंथ के बाद डिप्लोमा किया है तीन साल का, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगर आपने लेटरल एंट्री में डिप्लोमा किया है तो भी आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। अगर आपने टेंथ के बाद आईटीआई किया है, आईटीआई के बाद आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है साइंटिफिक असिस्टेंट बी के लिए। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने डिप्लोमा किया है सिविल इंजीनियरिंग में और डिप्लोमा में आपके 60% मार्क हैं, डिप्लोमा चाहे आपने टेंथ के बाद किया है या फिर लेटरल एंट्री में किया है, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। लेकिन अगर आपने टेंथ के बाद आईटीआई किया है उसके बाद डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। और लास्ट पॉइंट आपको बताया है कि आपके टेंथ या फिर ट्वेल्थ में एक सब्जेक्ट इंग्लिश का होना चाहिए। और अगली वैकेंसी यहाँ पर आपकी रहने वाली है साइंटिफिक असिस्टेंट के लिए। एसेंशियल क्वालिफिकेशन में आपको बताया है अगर आपने डिप्लोमा किया है मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल, इंस्ट्रूमेंटेशन, केमिकल या फिर इलेक्ट्रॉनिक इंजीनियरिंग में और डिप्लोमा में आपके मिनिमम 60% मार्क हैं, आप यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। और यहाँ पर भी आपको बताया है अगर आपने फुल टाइम में या फिर लेटरल एंट्री में डिप्लोमा किया है आप एलिजिबल रहेंगे। टेंथ के बाद आईटीआई या फिर उसके बाद आपने डिप्लोमा किया है तो आप यहाँ पर एलिजिबल नहीं रहेंगे। अब बात कर लेते हैं आपकी एज लिमिट और पे लेवल के बारे में। तो यहाँ पर इन पोस्टों को अप्लाई करने के लिए मिनिमम एज आपकी 18 साल होनी चाहिए और अलग-अलग पोस्टों में यहाँ पर आपकी मैक्सिमम एज अलग-अलग रखी गई है, लेकिन यहाँ पर आपको एज पर गवर्नमेंट रूल के हिसाब से एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अब बात कर लेते हैं आपके पे लेवल के बारे में। तो सैलरी यहाँ पर आपको एज पर सेवेंथ सीपीसी के अनुसार लेवल सेवन की मिलने वाली है। स्टार्टिंग सैलरी यहाँ पर आपकी लगभग 50 से लेकर पचपन हज़ार रुपये प्रति मंथ रहेगी। नेक्स्ट पोस्ट रहने वाली है Diplomaholders सिविल इंजीनियर्स के लिए। यहाँ पर आपको लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी। स्टार्टिंग सैलरी यहाँ पर आपकी लगभग 45 से पचास हज़ार रुपये प्रति मंथ रहने वाली है। और अगली वैकेंसी रहने वाली है इलेक्ट्रिकल, इलेक्ट्रॉनिक, केमिकल और इंस्ट्रूमेंटेशन इंजीनियर्स के लिए। इन लोगों को यहाँ पर एक साल के लिए ट्रेनिंग पर रखा जाएगा। पहले छः महीने इनको सैलरी मिलेगी सोलह हज़ार रुपये प्रति मंथ। जैसे ही छः महीने का इनका ट्रेनिंग खत्म होता है इसके बाद सैलरी इन्हें मिलेगी अट्ठारह हज़ार रुपये प्रति मंथ। और इसके बाद में जैसे इनकी एक साल की ट्रेनिंग कंप्लीट होगी इन्हें भी यहाँ पर लेवल सिक्स की सैलरी मिलेगी। अब बात कर लेते हैं आपके फिजिकल स्टैंडर्ड के बारे में। तो यहाँ पर आपको अलग-अलग पोस्ट के हिसाब से आपको बताया है कि आपका जो है मिनिमम कितना वजन होना चाहिए और मिनिमम कितनी हाइट होनी चाहिए, तो ये चीज़ आप लोग देख लेना। अब बात कर लेते हैं आपके सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। तो सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पर आपका रिटन एग्जाम और पर्सनल इंटरव्यू के आधार पर रहेगा। अब बात कर लेते हैं आपकी स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में। तो यहाँ पर आपसे टोटल 120 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके लिए आपको दो घंटे का समय मिलेगा। इसमें इंग्लिश, जीए, एप्टीट्यूड और जो भी आपकी रिस्पेक्टिव डिसिप्लिन है उससे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक क्वेश्चन यहाँ पर आपका तीन नंबर का होगा और एक गलत उत्तर पर आपका एक अंक काटा जाएगा। जो भी दोस्त हमारे यहाँ पर रिटन एग्जाम क्वालिफाई करेंगे उन्हें यहाँ पर पर्सनल इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा।
अब बात कर लेते हैं how to apply, आप इसके लिए अप्लाई कैसे कर सकते हैं। तो इनकी ऑफिशियल साइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से जाके अपना फॉर्म ईजिली अप्लाई कर सकते हैं। फॉर्म ऑनलाइन होने आपके शुरू हो चुके हैं 6 दिसंबर से और लास्ट डेट यहां पर आपकी 20 जनवरी रखी गई है। तो जिन भी दोस्तों ने हमारे डिप्लोमा किया है इन ब्रांचों में, अगर आप इसके लिए इंटरेस्टेड होते हैं, एलिजिबल होते हैं, तो आप यहाँ पर ज़रूर अप्लाई करिए। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सबका thank you, शुक्रिया। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। सिविल इंजीनियरिंग के सबसे ज़्यादा जॉब्स अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।